आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये हो क्या रहा है दोस्तों? पहले कोलकाता और अब Badlapur, बहुत ही दिक्कत है, अनरेस्ट है। बात करेंगे हम Badlapur की, कहानी क्या है। भयानक प्रोटेस्ट हो रहे हैं यहाँ पे, बवाल हो गया है, ट्रेन्स को डाइवर्ट किया गया है। ऐसा क्यों है? मुंबई के थाने के बगल में Badlapur में ऐसा क्या हुआ जो इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई है? चलिए देखते हैं। तो ट्रेन रुकी, लाठीचार्ज सब कुछ हुआ, ठीक है ना, महाराष्ट्र के Badlapur में। आज हमारी सेल के आखिरी दिन है, तो आप make the best out of it. और जो हमारा यूपीएससी का पूरा लक्ष्य बैच है, एक साल का दस हज़ार, साथ ही साथ जो हमारा आंसर राइटिंग का बैच है उसकी क्लासेस ऑलरेडी लाइव है। तो बेसिकली हुआ ये है Badlapur में कि दो छोटी बच्चियों के साथ सेक्सुअल असॉल्ट हुआ है। एक तीन साल की बच्ची, एक चार साल की बच्ची। कहां पे? स्कूल में। अपने बच्चों से हमेशा बात करते रहें, क्योंकि बच्चों को नहीं पता है कि कौन उनको किस तरीके से टच कर रहा है। ये बहुत ही एक ऐसा मामला है जो दिल दहला देने वाला है, क्योंकि बच्ची को दर्द हुआ बहुत तेज प्राइवेट पार्ट में, और जब डॉक्टर से उसकी जांच कराई गई तब पता लगा कि जो बच्ची है उसको सेक्सुअल असॉल्ट किया, और ये सिर्फ तीन और चार साल की बच्ची थी। ये किसी के साथ भी हो सकता है। उज्जवल निकम जो है जबरदस्त प्रोसिक्यूटर, उनको ये केस सौंपा गया है। 1993 बॉम्ब ब्लास्ट से लेकर इस तरीके के केस उनको सौंपे गए, गए। बहुत ही बढ़िया लॉयर है वो। लेकिन दोस्तों ये बहुत ही, मैं बता रहा हूँ ना कि किसी के साथ भी हो सकता है। It is quite dangerous. Kolkata rape case में आप देख ही रहे हैं क्या हुआ है। कोलकाता रेप केस में तो ऐसी ऐसी कहानियां सामने आ रही हैं कि मुझे तो लग रहा है कि इस आदमी को ना बीच चौड़ा है, इसको इसको मारो नहीं, इसको डेली टॉर्चर करो, इसको डेली टॉर्चर करो, है ना, क्योंकि ऐसी ऐसी डिटेल सामने आ रही है। मैं क्राइम अफेयर्स पे वो कवर करूंगा जो डिटेल्स है, जो न्यू डिटेल्स सामने आई है, ठीक है ना। तो डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में वो लेक्चर, वो चैनल का लिंक दिया है, लेकिन बहुत ही खतरनाक। तो बात यह है कि दो केजी के स्टूडेंट्स, भाई जाहिर सी बात है तीन और चार साल के, उनको सेक्सुअली अब्यूज किया गया। किसने किया? मेल अटेंडेंट ने। इस मेल अटेंडेंट जिसको दादा कहते थे, मराठी में दादा का मतलब बड़ा भाई होता है, तो दादा कहते थे, तो पिछले हफ्ते जो है इसको अरेस्ट किया गया। अब जो अक्यूज्ड, जो विक्टिम्स हैं, उसकी एज है तीन और चार साल, और जो अक्यूज्ड है उसकी एज है चौबीस साल। तो जब ऐसा हुआ, जब पता चला, तो मंगलवार को ही जो पेरेंट्स और सिटीजन्स हैं, ऐसी की तैसी कर दी उन्होंने स्कूल की, है ना। देखिए मेरे ख्याल में ये तोड़ा फोड़ी सही नहीं है, ठीक है ना। तोड़ा फोड़ी पब्लिक प्रॉपर्टी, स्कूल, हॉस्पिटल, ये बिल्कुल सही नहीं है। हमको इससे बचना चाहिए। आप प्रोटेस्ट करिए, प्रोटेस्ट आपका अधिकार है, लेकिन हिंसा इज नॉट द वे। और साथ ही साथ ये भी बोला, मतलब ट्रेन में सब इन्होंने यहाँ पे ब्लॉक कर दिया। आप समझिए कि बारह ट्रेन को डाइवर्ट किया गया है और सुबह साढ़े आठ बजे से ट्रेन आ नहीं रही है यहाँ पे।
ट्रेन की आवाजाही जो है वो बंद है। 24 साल का जो है यहाँ क्लीनिंग स्टाफ मेंबर है, ठीक है, इसको कॉन्ट्रैक्ट पे रखा गया था। अब देखिए कितना डेंजरस है कि तब यह हुआ जब जो लड़कियाँ हैं वो टॉयलेट यूज करने गई थी, कोई भी फीमेल स्टाफ जो है वो वहाँ पे नहीं था स्कूल की तरफ से। स्कूल जो टॉयलेट्स होती हैं वहाँ पे कोई भी फीमेल स्टाफ नहीं था। तो पहली गलती तो ये, भाई देखो जो भी कंप्लाइंसेज हैं सारे स्कूलों को फॉलो करनी चाहिए, बट कोई नहीं फॉलो करता है, मतलब बहुत कम स्कूल है जिसको फॉलो करते हैं। अक्षय शिंदे नाम है, 1 अगस्त 2024 यानी कि अभी इसको अपॉइंट किया गया था कॉन्ट्रैक्ट पे, कितने समय तक तुम रहोगे और उसके बाद फिर तुमको भाग निकाल के बाहर फेंक देंगे। अब असॉल्ट जो है ये रिवील, ये कि ये थोड़ी सी मतलब अपना दिल जरा खड़ा करिएगा कि यहाँ पे जो लड़की है उसने ये कंप्लेन की कि मेरे प्राइवेट पार्ट में दर्द हो रहा है, और बाद में उन्होंने अपने पेरेंट्स को बताया, ठीक है, पेरेंट्स को ये बताया कि जो अक्यूज्ड है प्राइवेट पार्ट को उसने बहुत गलत तरीके से टच किया। फिर यहाँ पे एक और लड़की के साथ ये हुआ था, तो जिस लड़की ने ये बताया, ठीक है, उसकी दोस्त के साथ भी ये हुआ था, तो फिर पेरेंट्स ने उनको भी कनेक्ट किया, मतलब उस लड़की के पिता को भी फोन लगाया कि क्या तुम्हारी बेटी के साथ भी, तो बोला कि हाँ मेरी बेटी को भी दर्द हो रहा है, ठीक है ना। अब उसके बाद दोनों ही बच्चियाँ बोल रही थी कि हम स्कूल नहीं जाएँगे, हम कहीं पे भी चली जाएँगे। They were very very scared. Parents ने उसके बाद डॉक्टर्स को दिखाया दोनों बच्चियों को, और लोकल डॉक्टर ने बोला कि अरे इनके साथ तो सेक्सुअल असॉल्ट हुआ है, जो एफआईआर लिखी गई है। सुबह 9 बजे और दोपहर 12 बजे के बीच में ये इंसिडेंट हुआ 13 अगस्त को। जब फैमिली एक लड़की की सस्पिशियस हुई तब उन्होंने दूसरी फैमिली से बात की कि क्या आपके साथ भी ये हुआ है। एंड then complain ने यह भी ऐड किया कि जो पेरेंट्स हैं इसको दादा कहते थे, ठीक है ना, यहाँ पे जो बच्ची है इनको मतलब जो भी बच्चे यहाँ पे दादा कहते थे, इसने क्या किया जब कोई प्रेजेंट नहीं था तो बोला कि सारे कपड़े उतारो दोनों लड़कियों के, और उसके साथ बाद इसने फिर गंदा काम किया, बवाल हो गया। फैमिली कह रही है कि 12 घंटे बाद जो है वो एफआईआर जो है लगभग ये सुबह की घटना है और लगभग रात 9 बजे जो है वो एफआईआर लॉन्च करी। प्रोटेस्ट हुए, तोड़फोड़ हुई, 12 ट्रेन को डाइवर्ट किया, काफी को कैंसिल किया लोकल्स, क्योंकि एक इंपॉर्टेंट स्टेशन है ये, ठीक है, मुंबई के सबर्ब में आता है। उसके बाद पूरा थाने डिस्ट्रिक्ट जो है वो डिसरप्ट हुआ, ठीक है ना। अब यहाँ पे पुलिस ने बोला है कि बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है, हम तुरंत कार्रवाई करेंगे। बोला गया है कि फास्ट ट्रैक कोर्ट में इसको लेके जाइए, तुरंत फास्ट ट्रैक कोर्ट में लेके जाइए। तो महाराष्ट्र के मिनिस्टर दीपक केसरिया ने बोला कि मैंने स्कूल मैनेजमेंट से बात की है, एनजीओ से बात की है, हमने एक्शन इनिशिएट कर दिया, सारी डिटेल इंफॉर्मेशन हमारे पास है। और याद रखिएगा कि जो भी प्रोटेस्ट कर रहे हैं हम एक्शन लेंगे, हम उनको ये वादा करते हैं कि हम एक्शन लेंगे, और लेकिन हिंसा नहीं होनी चाहिए। प्रोटेस्ट साइट पे किसी ने बॉटल फेंकी तो लाठी चार्ज भी लॉन्च किया, हम उनसे बात नहीं कर पाए, लेकिन डेफिनेटली जो जेन्युइन प्रोटेस्टर्स हैं हम उनसे बात करेंगे। एडमिनिस्ट्रेट जो, जो यहाँ पे जो लॉ एंड ऑर्डर उनको रिस्टोर किया जाएगा, और जो एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं दे आर एम्प्लॉयड. सीएमओ ने, चीफ मिनिस्टर ने बोला कि अभी अगर स्कूल, क्योंकि देखिए ये स्कूल में हुआ है और स्कूल में खामियां अगर पाई गई तो स्कूल के ऊपर भी एक्शन होगा। यहां तक इन्होंने ये भी बोला कि देखिए सावित्री कमेटी हर स्कूल में होती है, तो देखिए कि क्या ये सावित्री कमेटी इस स्कूल में भी थी, ताकि कोई भी बच्चों को प्रॉब्लम हो तो ये सावित्री कमेटी ही देखती है, और अगर नहीं होगी तो इन पे भी एक्शन होगा। सीएम ने ये सीधा सीधा जो है वो बोल दिया है, राइट। ये चीज है। उज्जवल निगम को यहाँ पे प्रोसिक्यूटर जो है वो अपॉइंट किया है, और उज्जवल निगम जैसा कि हमने बताया कि इससे पहले बहुत बड़े-बड़े हाई प्रोफाइल केसेस जो हैं, है ना, Shakti mill gang rape case ये मैंने कवर किया था, क्राइम अफेयर्स पे ही कवर किया है, जो कि बहुत खतरनाक, और इसके बाद 1993 का बॉम्ब ब्लास्ट केस, तो ये केसेस जो है इन्होंने कवर किए हैं। फिलहाल देखेंगे, जस्टिस शुड बी सर्व्ड, लेकिन ये बहुत ही डेंजरस चीज़ है। मतलब आप समझ रहे हैं ना कि ये बहुत, अ, अ, इसमें स्ट्रिक्ट पनिशमेंट चाहिए और लॉ को और स्ट्रेंथन करिए, और सबसे बड़ी बात है ना, तुरंत सज़ा दीजिए इसमें। जब तक आप तुरंत सज़ा नहीं देंगे ना तब तक काम चलेगा नहीं। तो ये लेक्चर था, बाकी जो भी होगा हम देखेंगे। Thank you so much.